Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बनाएंगे Nayra Style Kurti, वो भी अंगरखा पैटर्न में। तो दो डिज़ाइन एक ही कुर्ती में हम बनाएंगे और बहुत आसान है इसको बनाना। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इस कुर्ती को बनाने के लिए मैंने लिया है तीन मीटर फैब्रिक। तो तीन मीटर फैब्रिक में हमें ये कुर्ती बनानी है। सबसे पहले कुर्ती को दो भागों में हम डिवाइड करेंगे, टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट। तो पहले हम कट करेंगे top part. Top part cut करने के लिए पहले कपड़े को हम डबल फोल्ड करके रख लेंगे, कपड़े को खोलेंगे। ये देखिए, ये एक तह है, दो तह है, किनारे वाली साइड है और उसको फिर हम एक और फोल्ड इसमें इस तरह से देंगे। पहले कुर्ती का टॉप पार्ट हमने कट करना है जो कि हमारा आएगा सिक्सटीन इंच का। तो लेंथ देखिए मैंने सिक्सटीन इंच में रख ली है। आगे को सीधा निशान हम ऐसे लगा लेंगे और अब हम कट करेंगे तीरा। तो तीरे में मार्किंग, जितना आपका तीरा है उसका हाफ हमें लेना है। जैसे कि अगर आपका तीरा ट्वेल्व इंच का है तो आपको सिक्स इंच का लेना है। और उसके बाद नीचे को आर्म होल लेंगे तो वो ब्रेस्ट के हिसाब से होता है। तीरे में एक इंच आप एक्स्ट्रा ले लीजिए अगर बिगनर है तो। आगे को हम इस तरह से मार्किंग लगा लेंगे। अब यहाँ से लेंगे ब्रेस्ट, जितनी आपकी ब्रेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट लेना है और आगे को दो इंच का मार्जिन हम यहाँ पे दे लेंगे। अब यहाँ पे आर्म होल की गोलाई दे लेंगे। ये देखिए इस तरह से तीरे पर इस तरह से देखिए हल्की सी तिरछी मार्किंग कर लेंगे। अब यहाँ पे लेनी है हम कमर, कमर का भी फोर्थ पार्ट ही लेते हैं। तो आगे को फिर से दो इंच का मार्जिन लेना है, मार्जिन से मार्जिन को मिलाएंगे, तैयार नाप को तैयार नाप से मिलाएंगे और इस तरह से टॉप पार्ट को हम पहले कट कर लेंगे। और पूरी तैयार बनके ना ये कुर्ती बहुत सुंदर लगती है। दो डिज़ाइन जब इस एक कुर्ती में हम डालते हैं ना तो बहुत ही प्यारा डिज़ाइन जो है इस कुर्ती का बनता है। अब फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को अलग करके फ्रंट पार्ट का वी शेप में हमने नेक डिज़ाइन बनाना है, क्योंकि इसमें वी शेप का ही नेक डिज़ाइन अच्छा लगता है। तो उसके बाद फिर देखिए वी शेप का ये नेक डिज़ाइन मैंने कट कर लिया है, ये देखिए। और बैक का आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार बना सकते हैं। तो ये मैंने वी शेप का बना लिया है। बैक पार्ट का भी अब हम कट कर लेते हैं। तो बैक पार्ट का मैं गोल बना रही हूँ। यहाँ से जितना भी आप ढाई इंच तीन इंच जितना भी रखना चाहो वो डीप गले के हिसाब से होता है तो रख सकते हैं। यहाँ से देखिए ये मैं बैक पार्ट का भी नेक डिज़ाइन जो है कट कर रही हूँ। अब हम देखिए ये आगे वाला पार्ट जो है ये ले लेंगे और यहाँ से ढाई इंच में मैंने मार्किंग करी है, ये देखिए। और इधर से देखिए सेंटर पार्ट जो है नेक का, इधर से इस तरह से इसको मिला के हम इसको भी यहाँ से कट कर देंगे।
तो ये देखिए, इसको मैंने ये कट कर लिया है, इसको हम साइड में कर लेंगे और कपड़ा रखेंगे। जो बाकी का हमारा बचा हुआ कपड़ा है उसको इस तरह से देखिए इसके ऊपर रखेंगे और इसको फिर देखिए इसके ऊपर ऊपर से हम कट कर देंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा कहीं एक साइड के ही आपके जो है दोनों ना कट जाए, आप इसका सीधे और उल्टे का ध्यान रखिएगा। तो देखिए इसको मैंने कट कर दिया है और जब हम इसको ऐसे पलटेंगे और दूसरी साइड को ऐसे घुमा के इसको रखेंगे तो ये हमारा अंगरखा पैटर्न बन जाएगा। तो इसको देखिए मैंने ऐसे ही स्टिच कर लिया है, बंद कर लिया है इसको और इसके ऊपर अब हम लगाएंगे लेस। तो लेस अपनी मर्ज़ी के अनुसार जो है आप इसको सजा सकते हैं, यहाँ पे डोरी भी बना सकते हैं। तो ये देखिए ऊपर का पैटर्न तो हमारा बन के तैयार है। अब इसका बॉटम हम बनाते हैं। तो पहले मैंने बॉटम नहीं कट किया ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। और बॉटम के लिए देखिए ये कपड़े को मैंने फिर से देखिए इस तरह से ये डबल करके रख लिया है। ये देखिए कुर्ती की लंबाई जितनी भी आपको अब रखनी है तो वो आप बॉटम में बढ़ा सकते हो। तो बॉटम में जितनी भी लंबी आपको रखनी है उतनी ले सकते हैं। तीन मीटर में बहुत अच्छी कुर्ती जो है बन जाती है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हम प्लेट्स डालेंगे और फिर इसको टॉप पार्ट के साथ ऐसे हम अटैच कर लेंगे। तो बहुत ही अच्छी कुर्ती देखिए इसमें बनती है और प्लेट्स काफ़ी अच्छी इसमें आ चुकी है। तो फ्रंट और बैक पार्ट दोनों को आपको इसी तरह से स्टिच करना है, टॉप पार्ट के साथ इसी तरह से स्टिच कर लेना है। अब हम बाकी बचे हुए कपड़े से बाजू कट करेंगे। कपड़े को फिर से मैंने देखिए इस तरह से डबल फोल्ड करके एक और फोल्ड इसको फोर फोल्ड कर लिया है। लेंथ ले लेंगे, यहाँ पे मूरी ले लेंगे, जितनी भी आपकी मूरी है उसमें मार्जिन दे के ले लेंगे। यहाँ तीन इंच नीचे को लेंगे और यहाँ पे आर्म होल की इस तरह से गुलाई दे लेंगे और फिर इसको मूरी के साथ मिलाएंगे और इस तरह से देखिए हम बाजू को कट कर लेंगे। तो ये देखिए बाजू भी अब हमारे ऐसे कट हो चुके हैं। बीच में इस तरह से इसमें एक टक मार्क लगा लेंगे, इससे स्टिचिंग करने में आसानी होती है, बराबर तरीके से जो है बाजू अटैच होते हैं। अब हम कुर्ती को आगे स्टिच करते हैं। इसके तीरे हम पहले जोड़ लेंगे और फिर यहाँ पे बाजू को अटैच कर लेंगे। तो इस तरह से ना बहुत इजी हो जाता है कुर्ती को सिलना। देखिए तीरे मैंने जोड़ लिए हैं, बाजू को भी अटैच कर लिया है। फिटिंग की यहाँ पे मार्किंग करके यहाँ तक सिलाई लगा के फिर नीचे को हम इसमें स्लिट बना लेंगे, क्योंकि आजकल नायरा कट स्लिट की कुर्ती का जो ना बहुत ज़्यादा फैशन चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह स्लिट हम बनाएंगे, डोरी भी बना लेंगे। तो इस तरह से देखिए बहुत ही अच्छी कुर्ती हमारी सिर्फ तीन मीटर कपड़े में बन जाती है। देखिए पूरी कुर्ती को मैंने स्टिच कर लिया है और कितनी प्यारी कुर्ती बनी है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल में नए होगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, साथ में बने बेल आइकन के साथ। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।